दोस्तों, आपने नाम चेंज करने का मेरा वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उससे आप देख सकते हैं कि नाम चेंज का पूरा प्रोसेस क्या रहता है। और मेरे पास डॉक्यूमेंट्स को लेकर के भी काफ़ी रिक्वेस्ट आती है, अगर आपको भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट हो तो आप ईमेल कर सकते हैं। ईमेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे रहा हूँ prishaacademy@gmail.com पे। और नाम चेंज करने के लिए एक जो प्रमुख चीज़ है वो है न्यूज़पेपर में ऐड देना। लेकिन न्यूज़पेपर में ऐड देने के लिए अगर आप किसी ऐड एजेंसी के पास जाएंगे तो वो आपसे बहुत सा पैसा चार्ज करेगा और कई बार ऐड पब्लिश करने में 10 दिन, 20 दिन या 50 दिन भी लग जाते हैं। और ऐड जो बुक करते हैं उसमें कोई मिस्टेक हो गई उसके लिए भी वो लोग अपनी जिम्मेदारी नहीं लेते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि किस प्रकार से आप घर बैठे अपना ऐड बुक कर सकते हैं। और आपके पास अगर डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, नेट बैंकिंग है, पेटीएम, मोबाइल ऐप कुछ भी है तो आप इनका पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास इनमें से कुछ भी नहीं है तो आप ऑफलाइन भी एक इसका रिसीट है उसको SBI में जा कर के डिपॉजिट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में देखते हैं पूरा तरीका नाम चेंज करने के ऐड का, आइए देखते हैं। दोस्तों, मेरा नाम चेंज का वीडियो देख करके काफ़ी लोगों के नाम चेंज हो गए हैं, गैजेट में पब्लिश हो गया है। इनको हम लोगों ने डॉक्यूमेंट परफॉर्मर डॉक्यूमेंट्स भी प्रोवाइड करवाए थे। तो मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि हमारा वीडियो देख करके कितने लोगों ने अपने नाम जो वो चेंज करवाना चाहते थे काफ़ी टाइम से, लेकिन वो करवा नहीं पाए थे, और इन लोगों ने वीडियो देख करके और हमारे से परफॉर्मर डॉक्यूमेंट लेकर के अपने नाम चेंज कर लिए। ये मुझे बहुत खुशी दे रहा है। दोस्तों, आगे भी मैं देख रहा हूँ कि आप लोगों को भी अगर नाम चेंज में किसी प्रकार की दिक्कत आ रही है तो आप मेरा वीडियो अगर नाम चेंज का देखेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। डॉक्यूमेंट्स हालांकि हम लोग प्रोवाइड कर देते हैं, लेकिन एडवर्टीज़मेंट की जो बात आती है वो नॉर्मली हम प्रेफर करते हैं कि कैंडिडेट अपना नाम है वो खुद ही उसके अंदर पब्लिश करवाए। तो इसलिए दोस्तों आज देखते हैं कि ऐड के लिए आपको करना क्या है असल में। तो देखिए, ऐड के लिए क्या करना है आपको, ये जो लिंक है वो मैं दे रहा हूँ पब्लिश के लिए, इस लिंक में आपको जाना है और आप जिस भी सिटी में रहते हैं उस पर क्लिक कर लीजिए। जैसे मैंने मुंबई पे क्लिक किया है, यहाँ पे आपको उस सिटी की जो अलग अलग अखबार हैं, न्यूज़पेपर्स हैं, उनकी ऐड की रेट्स बताई दी। तो देखिए, हमने ये न्यूज़पेपर जो सबसे सस्ता है इसको सिलेक्ट किया है। मुंबई में हालांकि ऐड का कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा रहता है बाकी सिटीज़ के मुकाबले।
तो अब आपको क्या करना है, कौन सी डेट को आपको ऐड पब्लिश करवाना है, वो डेट आपको इधर क्लिक करना है। जैसे आप डेट क्लिक करेंगे तो ये आपको डेट बता देगा कि आपने कौन सा डेट सिलेक्ट किया है। अब हमारा नेक्स्ट प्रोसेस रहता है कंपोज करना ऐड को, यानी हम लोगों को क्या नाम डालना है वो क्या रहेगा वो देखते हैं। तो टोटल है स्टेज 3 स्टेज में ये प्रोसेस पूरा होता है। डेट डालना है, कंपोज करना है और फिर हमें पे कर देना है। तो हमने कंपोज पे क्लिक किया तो एक ये बॉक्स बना हुआ आ रहा है लेफ्ट में। इस बॉक्स में क्या है, आपको अपना जो नाम है वो इस बॉक्स में आपको एडवर्टीजमेंट का फॉर्मेट है वो आपको इसमें टाइप करना है। वो फॉर्मेट अगर आपने हमसे लिया है तो हम नॉर्मली फॉर्मेट देते हैं, आपको उसी फॉर्मेट को कॉपी करके इसमें पेस्ट कर देना है। तो अभी मैं कोई रैंडम ऐसे ही नाम लेकर के इसमें ऐड के लिए डाल रहा हूँ। तो ये इस प्रकार से आप डाल सकते हैं। और ये जो लेफ्ट राइट साइड में क्लिक आ रहा है व्यू सैम्पल एड्स, यहाँ पे जाकर के भी आप ऐड का जो फॉर्मेट है उसका सैम्पल देख सकते हैं। तो मैं इसमें जो ऐड है वो इसमें टाइप कर रहा हूँ और ये नीचे आप देखेंगे ऐड का कॉस्ट है वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। जितना आपका ऐड लंबा होता जाएगा कॉस्ट है वो धीरे धीरे बढ़ता रहेगा। तो आप देख लीजिए मेरा जो ऐड का कॉस्ट है वो धीरे धीरे बढ़ता गया है और अब ये बता रहा है कि मेरा ऐड है वो 5 लाइन का हो गया है और इसका टोटल कॉस्ट जो है वो 709 रुपये हो गया है। आप राइट साइड में अगर देखेंगे ऐड प्रीव्यू के अंदर, ये जो मैं सैम्पल ऐड की बात कर रहा था तो यहाँ पे इन्होंने सैम्पल्स बता रखे हैं। ये ऐड प्रीव्यू में जाकर के आप ऐड जो था वो कैसा पब्लिश होगा, उसमें कोई मिस्टेक तो नहीं है, ये आप देख सकते हैं। ये पूरा वैसा ही दिखाएगा जैसा ऐड पब्लिश होने वाला है। तो आप अपने 2 बार इसको देख लीजिए, कहीं कोई मिस्टेक नहीं है, क्योंकि आपके पैसे 2 बार लग जाएंगे। अगर ऐड गलत हुआ तो आपको दोबारा पैसे देने पड़ेंगे। ये इन्होंने टोटल कॉस्ट है उसका ब्रेकअप दे दिया आपने को। अब आपको क्या करना है, मेक ए पेमेंट पे क्लिक कर देना है। हालांकि इधर मैंने ऐड का जो चूज ऐड हेडिंग है उसको क्लिक नहीं किया है तो इसलिए आगे नहीं जाने दे रहा है। तो अगर आगे नहीं जाने दे रहा है तो आपने कुछ ना कुछ छोड़ दिया है। तो अभी जैसे मैंने चेंज ऑफ नेम कैटेगरी है वो सिलेक्ट कर दिया है तो इसने प्रोसीड करने दिया है और मुझे बता दिया है कि मेरा नेम का क्या प्रोसेस है। इसने पूरी डिटेल्स मुझे बता दी है। इस डिटेल को मैंने देख लिया कि भाई मेरा name change कैटेगरी के अंदर नेम आएगा, डेट कौन सी को आएगा, क्या पेमेंट मेरे को करना है, ये सारी डिटेल्स इसमें आ गई है। अब आपको करना क्या है, ये डिटेल्स सब चेक करने के बाद मेक पेमेंट पे क्लिक करना है, या उससे पहले आप अगर बिलिंग आपको डिटेल्स चाहिए तो आप यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और बाकी डिटेल्स है वो आपको भरनी होगी। तो इधर आप अपना ईमेल आईडी डाल दीजिए।
और अब गो कीजिए। जैसे आप गो किया, अब आपको एड्रेस और बाकी जो डिटेल्स है वो इधर सारी आपको फिल करनी है। अब डिटेल्स भरने के बाद कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद ये आपको एड्रेस और जो डिटेल्स है वो आपको दिखा देगा और आपको पेमेंट करने का जो है वो नेक्स्ट पेज आपका अपीयर होगा। यहाँ पे आपका टोटल पेमेंट बताया है। पेमेंट में credit card, debit card, internet banking, wallet, major जो वॉलेट है वो सारे वॉलेट इसके अंदर हैं, आप उनसे भी पे कर सकते हैं। कैश डिपॉजिट भी आप कर सकते हैं। तो इसमें हम कैश डिपॉजिट पे क्लिक करते हैं। कैश डिपॉजिट पे क्लिक किया है तो ये आपको बता रहा है कि 709 रुपये का आपका टोटल पेमेंट है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपको पे करना है और अकाउंट्स की आपको ये डिटेल्स देगा, आपको कौन से अकाउंट में पे करना है वो आप इधर से देख करके आप कर सकते हैं। अब क्लिक किया हमने तो ये नेक्स्ट पेज है वो अपीयर हो गया। इसमें बता रहा है कि हमारी डिटेल्स क्या है, डिटेल्स कंफर्म कर लीजिए।
इसके बाद आपके ईमेल पे ये जो ऐसा ईमेल आपके ईमेल पे आ जाएगा जो आपने ईमेल उधर डाला था, उसमें आप नीचे जाके देखेंगे वो सारी डिटेल्स है जो हमने डाली थी। इसके साथ ही साथ इसमें एक अटैचमेंट भी आता है, वो अटैचमेंट भी आपको देखना है। सारी डिटेल देख लीजिए। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये अटैचमेंट है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक किया है तो हमारी जो डिटेल्स थी वो इसमें सारी डिटेल्स हमारी आ चुकी है और इसने पेमेंट का सारा है वो डिटेल्स हमें बता दी है। अब करना क्या है, आपको जो पहले जो डिटेल्स दी गई थी कि आपको स्टेट बैंक में जो जा कर के ईमेल पे डिटेल्स दी हुई है वहाँ पे जा कर के आपको पेमेंट करना है और वो जो रिसीट होगी वो रिसीट आपको इनको भेजनी।
जैसे ही इन लोगों को रिसीट प्राप्त होता है, ये लोग आपका न्यूज़ का ऐड है वो कंफर्म कर देते हैं। जिनका ऑनलाइन पेमेंट है उनका ऐड उसी टाइम कंफर्म हो जाता है और जिस डेट को सिलेक्ट किया है उस डेट को आ जाता है। इस प्रकार दोस्तों आप घर बैठे सिर्फ 3 मिनट में ऐड बुक कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो लाइक करें और आप फॉर्मेट के लिए हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा भारत कोष से बिल पे का वीडियो भी अवश्य देखें।